केजरीवाल के पीए bibhav kumar ने swati maliwal को लातों से, घूंसों से, थप्पड़ों से पीटा, ऐसा swati maliwal का कहना है। उन्होंने जो रिपोर्ट, जो एफआईआर दर्ज करवाई है उसमें इन-, इन्होंने इसका विस्तृत विवरण भी दिया है। बताते हैं, पुलिस ने 18 मई को स्व-, bibhav kumar को जब गिरफ्तार किया तो इन्होंने पहले से अग्रिम जमानत की याचिका दायर रख-, कर रखी थी, कोर्ट ने उसको खारिज कर दिया। पुलिस 7 दिन की रिमांड मांग रही थी bibhav kumar की, लेकिन bibhav kumar का कहना था कि आ, मैंने कोई अपराध नहीं किया, मैंने कुछ भी नहीं किया। इन्होंने 13 मई की घटना को जो है बाद में 3 दिन बाद रिपोर्ट दर्ज करवाई है। लेकिन पुलिस ने कुछ ऐसे तथ्य रखे कोर्ट के सामने जिनको सुनकर के कोर्ट ने bibhav kumar को 5 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। बताते हैं, bibhav kumar ने अपना फोन फार्मेट कर दिया है और ऐसा बताया है कि वो बेकार हो गया था, बिगड़ गया था, इसलिए मैंने उसको फार्मेट करवाया है। पहली, पहला तो तथ्य ये था। दूसरा तथ्य यह था कि cctv फुटेज जो घटना के समय की थी, जो सीएम हाउस में cctv फुटेज लगा, जो cctv लगे हुए थे, उनके जब फुटेज निकलवाने गई पुलिस तो उसमें छेड़छाड़ की गई थी और पुलिस ने ऐसा कोर्ट में बताया है कि मारपीट के समय का cctv फुटेज ब्लैंक आ रहा है, उसमें फुटेज गायब है। इतना, अ, अगर ऐसा कुछ है तो कोर्ट ने जब इन चीजों को समझा तो 5 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा है। आपको बता दें कि, अ, फोन भी फार्मेट, अ, किया था तो फोन के डाटा रिकवरी के लिए उसको भेजा गया है और साथ cctv से भी, अ, जो डाटा है वो रिकवर किया जा सकता है। लेकिन अगर मारपीट नहीं हुई थी तो cctv के साथ में छेड़छाड़ क्यों की गई, ये एक बड़ा ही अच्छा प्रश्न है। आपको बता दें, आप aam Aadmi party के सांसद संजय सिंह ने पहले जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ दिनों पहले, अ, जब ये घटना हुई उसके तुरंत बाद, तो उन्होंने कहा कि swati maliwal के साथ हम खड़े हैं, swati maliwal के साथ में गलत हुआ है, जिसने भी ऐसा किया है उसके साथ उसको बख्शा नहीं जाएगा, कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन अगले ही 2 दिन बाद aam Aadmi party की सांसद जिनका नाम है आतिशी, उन्होंने बयान दिया कि swati maliwal bjp का मोहरा है। द-, आपको बता दें, swati maliwal महिला आयोग की अध्यक्ष रह चुकी हैं और aam Aadmi party से राज्यसभा सांसद हैं और aam Aadmi party से अन्ना हजारे के आंदोलन के दौरान से ही जुड़ी हुई हैं। अब आतिशी जो कि आपकी ही एक मेंबर हैं, आप aam Aadmi party की ही, उनका कहना है कि ये bjp से मिल गई हैं और ये जो है फर्जी आरोप लगा रही हैं, bjp के साजिश के तहत ये bjp के का मोहरा बन करके ये ऐसा आरोप aam Aadmi party के ऊपर लगा रही हैं। लेकिन cctv फुटेज का गायब हो जाना, cctv फुटेज के साथ छेड़छाड़ करना भी अपने आप में बताता है। दूसरी बात, एम्स में जो इनका मेडिकल परीक्षण हुआ था, अ, swati maliwal का, उसमें भी आया है, जांच रिपोर्ट में बताया गया है कि swati maliwal के आंख के नीचे, पैर में, पेट में और चेहरे पर चोट के निशान हैं।
उनके साथ में मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया है, ऐसा मेडिकल रिपोर्ट में भी आया। यहीं पे अगर मेडिकल रिपोर्ट में कुछ ना आता तो ये माना जाता हाँ मारपीट नहीं हुई। दूसरी तरफ aam Aadmi party ने एक वीडियो जारी किया जिसमें बताया कि देखिए swati maliwal बैठी हुई हैं और इनके साथ में कोई घटना नहीं हुई। उस समय उस cctv जो उन्होंने वीडियो जारी किया उसमें swati maliwal ये कहते दिख रही हैं कि पुलिस आने तक मैं नहीं जाऊंगी। वहां पे जो सिक्योरिटी गार्ड थे वो कह रहे थे नहीं मैडम आपको जाना पड़ेगा, आप बाहर जाइए, पुलिस यहाँ नहीं आती, आप बाहर जाइए। इसका मतलब है वो जो वीडियो है वो मारपीट के बाद में और जब swati maliwal ने पुलिस को डायल 112 पे सूचना दे दी उसके भी बाद में बनाया गया है। उस समय उसमें मारपीट की घटना तो जरूर नहीं दिख रही है, लेकिन मारपीट की घटना तो पहले हुई होगी, क्योंकि वो वहां से ये कह के नहीं जा रही हैं कि पुलिस आएगी तब मैं जाऊंगी, जबकि जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो कहते हैं पुलिस अंदर आएगी नहीं। तो आपको बता दें ये जो aam Aadmi party है ये नाम की aam Aadmi party है ऐसा लगता है, क्योंकि जो आ, जो swati maliwal है उनपे ये आरोप लगा कि ये बिना बताए बिना अपॉइंटमेंट लिए आ गई थी। तो अगर aam Aadmi party है जैसा कि नाम है उसका, तो एक दिल्ली महिला आयोग की जो अध्यक्ष रह चुकी है, दिल्ली में जो राज्यसभा सांसद है, राज्यसभा सदस्य है aam Aadmi party की तरफ से, वो भी अपने मुख्यमंत्री से अपने नेता से नहीं मिल सकती बिना अपॉइंटमेंट के। अगर मिलने जाएगी कोई होगा तो उसका सामने मारपीट होगी। तो ऐसा तो ऐसा तो नहीं लगता कि ये aam Aadmi party है, ऐसा लगता है ये बहुत खास लोगों की पार्टी है कि बिना अपॉइंटमेंट के एक इतना बड़ा लीडर जो कि राज्यसभा सदस्य है वो भी नहीं मिल सकता बिना अपॉइंटमेंट के, तो आम आदमी कैसे मिल सकता है? ये भी एक बहुत सोचने वाली बात है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.